सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में जमीन से एक आग का गोला आसमान में जाते हुए दिख रहा है। वहीं इस नज़ारे को कई लोग रिकॉर्ड करते हुए नजर आ रहे हैं। वीडियो के साथ दावा किया जा रहा है कि चीन ने आर्टिफिशियल सूरज लॉन्च किया है। वायरल वीडियो का सच जानने के लिए हमने इसके की फ्रेम को गूगल पर रिवर्स सर्च किया। सर्च रिजल्ट में हमें वायरल वीडियो के एक पोस्ट का रिप्लाई मिला। पोस्ट के रिप्लाई में लिखा है कि यह एक रॉकेट लॉन्च है, न कि आर्टिफिशियल सूरज। परमाणु रिएक्टर विशाल स्टील डोनट के आकार की वॉशिंग मशीन की तरह दिखते हैं और प्लाज्मा के बड़े पैमाने पर धीरे धीरे बढ़ते बादलों को बिल्कुल नहीं छोड़ते हैं। पड़ताल के अगले चरण में हमने इससे जुड़े कीवर्ड्स गूगल पर सर्च किए। सर्च रिजल्ट में हमें इससे जुड़ी खबर चीन की ग्लोबल टाइम्स वेबसाइट पर मिली। वेबसाइट के मुताबिक आर्टिफिशियल सूरज का वायरल ट्वीट रॉकेट लॉन्च का निकला। 23 दिसंबर 2021 का ये वीडियो दक्षिण चीन के हेनान प्रांत के वेनचांग लॉन्च सेंटर में हुए मार्च सेवन ए के लॉन्च के दौरान का है। पड़ताल के दौरान हमें वायरल से जुड़े फोटो और वीडियोस कई मीडिया रिपोर्ट्स में मिले। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये फोटो और वीडियो 23 दिसंबर 2021 को चीन के मार्च सेवन ए रॉकेट लॉन्च के हैं। साफ है कि सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो के साथ किया जा रहा दावा गलत है। ये वीडियो आर्टिफिशियल सूरज का नहीं, बल्कि चीन में 23 दिसंबर 2021 को हुए मार्च सेवन ए रॉकेट लॉन्च के हैं।